तो आपका सभी का सौगत है पावर पॉइंट टिटोरियल में सबसे पहले मैं आपको बताओं कि यह जो है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है जिसके अंदर मैंने वो वीडियो बनाया लेकिन पहले तो हम वो वीडियो देख लेते हैं फिर एक बार 30 सेकेंड वाला कि जिस आपने अभी जो वीडियो देखा उसको जिस पीपीटे से मैंने बनाया है उसको हम पहले देखेंगे यहां पर यह पीपीटी है यहां पर दो पीपीटी है जो हम बनाएंगे वो यह और जो पीपीटे से मैंने यह बनाया हूँ वो यह वाली पीपीटी है तो टोटल 10 स्लाइड्स मैंने इसको यूज किये थे आप देख पा रहे हैं यहां पर एक से 10 स्लाइड्स है तो इसके अंदर अब मैं इसको प्ले करूंगा तो स्लाइड शो फ्रॉम बिगिनिंग तो यहां पर क्लिक किया और यह जो पूरे लेटर्स है वो इस तरह से फैलेंगे और यह करोनवाइरस यहां पर घूमने लगेंगा उके उसके बाद सिरिफ इसके अंदर के CRNAEA लेटर्स आएंगे और दो रोटेटिंग अर्थ जो मैंने जीफ इमेजिस ली है वो यहां पर हम और उसके बाद इसकी पिक्चर कॉलिटी थोड़ी सी पिक्चर फॉर्मेटिंग थोड़ी से करेंगे और फिर और पिक्चर फॉर्मेटिंग करेंगे और उसके बाद करोना से यह वर्ड बनेंगा इंडिया और वो जो दो जो गलोब थे उससे थोड़ा सा पिक्चर इफेक् और उसके बाद ये नीचे वाले टेगल लाएंगे, we'll save the world, but please stay home and stay safe. और उसके बाद, जो है, ये Combo Pro, Production, इंडिया वैसे ही रहेंगा, और इंडिया के उपर, जो है, ये World का मैप आएंगा, जो करोना से affected areas है, और उसके उपर, जो है, ये New World का मैप आएंगा, जिसे World पूरी तरह से दुरूस्त हुआ है, और उसके बाद, उसके इंडिया निकल के बाहर आएंगा, कि ये जो production है, फ्रम इंडिया से है, और खास करके जो है, वो शिरडी से है, और उसके बाद, जो है, ये, हूँ, और फिर ये blank, right from scratch से हम इसको सीखेंगे, already मैंने 10 slides ले लिये है, ओके, तो यहाँ पर, जो है, सबसे पहले मैं कुछ text ले लेता हूँ, ओके, जो text यहाँ पर थे, उसको मैं copy करता हूँ, यहाँ पर, जैसे कि आप इसको ले सकते है, यहाँ पर यह copy किया मैंने, control C, ओके, और उसके बाद यहाँ पर control V, और यह जो letters है, इसके इंदर C, O, M, B, O, sorry, यानि C, O, R, O, N, A, ओके, यह 6 letters है, और यह 6 letters को हम again duplicate slide करेंगे, या फिर इसको हम copy कर सकते है, ओके, control C, और यहाँ पर जो है, यह control V, ओके, और फिर इसको इस तरह से arrange करें, जैसे कि diagonal manner में इसको arrange करें हम, तो अभी एक एक लेटर, इसको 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 इहाँ पर लेना है, जैसे कि A है, ओके, और फिर यह N है, अब इसमें वक्त थोड़ा सा एको 30-40 second का लगेंगा, तो इसको मैं है विसे यहाँ से copy करता हूँ, जैसे कि आप देख पार है, यहाँ पर यह जो slide जो मैंने पहले बनाई थी, यह जो diagonal letters है, इस तरह से इसको arrange करें, और यहाँ पर paste करें, और उसके बाद जो है, यहाँ पर यह वाला जो diagram है, वह भी हम ले ले लेते है, इसको control C, और यहाँ पर जो है, वह control V, अब इसको continuously move करने के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर जो है, पहले तो हमको इसको click करना है, और फिर animation में जाकर जो है, जो exciting effect है, exciting effect, okay, emphasis effect, okay, emphasis के अंदर spin में जाना है, और फिर हम यह animation paint ले ले लेते हैं, अब यह animation paint के अंदर जो है, यहाँ पर हम यह setting के अंदर, यहाँ पर effect option है, और effect option में जाकर, जो है timing है, timing के अंदर जो है, आपर repeat कहा गया है, और repeat के अंदर हम यहाँ पर बोलेंगे, until end of slide या फिर until next click, मैं पर until next क्लिक करता हूँ और फिर इसको okay करेंगे हम और एक continuously move होता रहेंगा जब तक की next slide नहींगे जिसको हम देखेंगे अब यह जो है slide show इस slide से हम current slide से play करेंगे इसको click करने के बाद जो है यह move होता रहेंगा continuously move होता transition वाला effect यहां पर next slide करने के बाद जो है ऐसे डायरेट आएंगा लेकिन इसको खींचता हुआ जब इसको diagonally हमको effect देना है तो एक बहुत ही खुबसूरत सा effect यहां पर है transitions के अंदर जो है morph effect के अंदर जाए okay दूसरी slide पर जहां पर आपको effect देना है वो दूसरी slide को slate करें और transition के अंदर यह morph और morph के अंदर जो है यह करोना इस word को diagonally spread करने के बाद और इस diagram को continuously move करने के बद हम बढ़ते हैं इसरी slide के उपर जिसके अंदर आप देखेंगे कि यह जो है इस इन दोनों के बीच में जो है आपको transition effect देना है second और third जो slide है इसके बीच में आपको smooth transition effect देना है morph जैसे कि apply all ही करना है ओके जिससे सबी slides के लिए effect चाहेंगा इसके बाद जो है इसको इस earth को जो है कुमसा effect देए यह मैं आपको दिखाता हूँ जिससे आपको लगेगे यानि इससे आप indicate कर सकते है कि यह जो word है world है वो पूरी तरह से करोना से affected हो रहा है तो यह जो है वो effect है okay soft age rectangle और उसी तरह से इसको भी soft age rectangle करें और इस slide को जो है आप 3rd वाले slide को जो है डुप्लिकेट करें और 4th में यह effect दे दे तो वह smoothly transition महाँ पर आपको effect देखेंगा उसके बाद फिर और जो है इसको आपको इसकी size जो है वो छोटी करनी है ताकि यह बराबर जो है और उसको थोड़ा सा बीच में arrange करना है कि इस तरह से और फिर C के जग़ जो है आपको आई लिकना है यहां पर चटी वाली slide जो है और N है रखना है के A B रखना है करोना का जो आपको आपको बलकि वह ट्रांजिशन एफेक्ट के अंदर जो है उसे के अंदर जो है यह अपनी जगह पर चला जाएंगा और उसके बाद नीचे जो यह टैगलाइन आपको लिकनी है लेकिन इसको जो एफेक्ट आया है जैसे के अब को दिखांओ यहां पर स्लाइड़ शोचो फ्र स्राम करनना है नला चैपर चहटा वाला स्लाइड और यह करन है profit तो यह जो इफेक्ट है आप देखेंगे कि इस तरह से我 च्थोए देखने में कुछ अच्छ लगता है तो इसके बर आप जो है इसको सिलेट करें अर। करके जो है यहाँ पर अनीमेशन के अन्दर मेरा यहाँ जाए और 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 animation pane के अंदर जो effect है, इसके अंदर इसके जो settings है, okay effect options, effect options के अंदर जा कर जो है, आप animate text जो कहा गया है, वहाँ पर by later ले ले और by later लेकर जो है, आपको कितना second को हर एक later appear होना चाहिए, जिसे कि मैंने याप 1.1 second आप ले सकते हैं, या 1.2 second आप ले सकते हैं, okay इस तरह से ये च साधा समय होता है, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, effect options के अंदर जा कर जो है, आप by later और 0.1 second करेंगे, जिससे ये थोड़ा सा fastly appear होने लगेंगा, okay उसके बाद जो है, आपको इंडिया के उपर ये जो map लेना है, पहले वाला ये वाला map लेना है, okay affected area वाला, इसको जो है animate कर दिया है, ये wipe वाला effect आपको देना है, और उसके बाद जो है add animation में जाकर जो है, आपको ये more exit effect जो है, exit effect के अंदर जो है आपको wipe effect देना है, okay, उसके बाद जो है ये आपको image इसके उपर लगानी है, और इसको उसके उपर जो है wipe effect आपको देना है, शिफ एक इफेक्ट okay, उसके बाद ये हैवेसे लेटर से रखे हैं पर इंडिया का map ले ले और यहां पर फ्राम लिखे सिरिफ इंडिया उपर से जो वो वर्ल्ड की नीचे था, वो अपने आप यहां पर नीचे चला आएंगा, okay, और उसके बाद ये शिरडी लिखे यहां पर, okay, इंडिया के जगा, तो वो इंडिया शिरडी में तब्दील हो जाएंगा, और इंडिया मैप के जगए यहां पर ये लिफ साही बब यहां पर लगाए, okay, वो उसके बाद थैंक्स फ़र ओचिंग लिखे, और इस तरह से आपका ये वीडियो तयार हो जाएंगा, लेकिन वीडियो तयार कर सकते हैं, अपर 0.01 कर सकते हैं, लेकिन जितना टाइम का आपको वीडियो बनाना है, मुझे 30 सेकंड का बनाना था इसके मैं 0.00 किया, और फिर create वीडियो करके आपको वीडियो बनाना है, okay, तो इसी के मताबिक अगर आपको कुछ सवाल हो, questions, queries, difficulties हो तो आप इसके अंदर पूछ सकते हैं, निचे comment section में जो है, आप इस वीडियो के बारे में feedback दे सकते हैं, thank you very much.